Good morning students, तो आज की क्लास में मैं आप से करवाने वाली हूँ, यह exercise Fill in the blanks with A और N मैंने आपको पढ़ाया है ना कि A कहां यूज होता है और N कहां यूज होता है A का यूज हम सारे consonants के साथ करते है और N का यूज हम सारे vowels का साथ करते है तो याद है आपको कि भॉविल्स क्या क्या होता है भॉविल्स A, E, I, O और U तो आपको देखना है इसमें कि कहां A है, कहां E है, कहां I है, कहां O है, कहां U है जहां ये पांच और लेटर्स है वहाँ आपको किस चीज का यूज करना है वहाँ आपको and का use करने है ठीक है और जहां a, b, d, f, g, h, j, k, l, m, n, p, q, r, s, t, b, w, x, y, z हो यानि 21 consonants होते हैं हमारे तो उन में से अगर कोई हो तो आपको a का use करने है अब देखो यह b exercise है match the following one has done for you देखो यह van है ना वी क्या है आपका consonant है तो this is a van फिर c क्या है आपका consonant है तो this is a cow, this is an ox ऐसे match करने है ठीक है तो चलो यह वीडियो यहीं पर कत्म होती है मैं आप से मिलती हूं कल की वीडियो में बाई